नमस्कार मैं हूं सुकीरती मिश्रा आप देख रहें न्यूस टाइम्स नेटवर्क का न्यूस बुलिटिन केरल पंजाब के बाद आज बंगाल विधान सबा में पास होगा CAA के खिलाफ प्रस्ताव नोबल पुरसकार विजेता अभिजीत बेनरजी बोले भारत को बहतर विपक्ष की है जरूरत एर इंडिया में 100 प्रतिशत हिस्सेदारी बेचेगी सरकार जारी किये दस्तावेज जैपुर में सामने आया कुरोना वाइरस का पहला मरीज बगदाद में अमेरिकी दूतावास पर दागी मिसाई लें इरान पर हमले का शक केरल पंजाब के बाद आज بنगाल विधानसभा में पास होगा के खिलाव नागरिक्ता संशोधनकानून के विरोध का दाइरा दिन पर दिन बढ़ता जा केरल पंजाब और राजस्थान के बाद अब पश्चिम बंगाल की विधान सभा में CAA के खिलाफ प्रस्ताफ पेश किया जाएगा मुख्यमंत्री मंता बेनर जी की पार्टी त्रमूल कॉंग्रिस पार्टी आज सदन में प्रस्ताफ लाएगी मंता सरकार की और से लाए जारह प्रस्ताफ का लेफ्ट और कॉंग्रिस दोनों ही समर्थन कर रही हैं इसके साथ ही बंगाल सरकार इस मामले पर भी सुप्रीम कोर्ट जाएगी हलाकि भारतिय जनता पार्टी इस प्रस्ताफ का विरोध कर रही है नोबल पुरुसकार विजेता अभिजीद बेनर जी बोले भारत बेहतर विपक्ष की जरुवत तक्यात अर्थ शास्त्री और नोबल पुरुसकार विजेता अभिजीद बेनर जी ने रविवार को कहा कि भारतijn को बेहतर विपक्ष की जरुवत है जो किसी भी लोक्तंत का रिधय है और सत्ता रूर पार्टी को भी नियंतर में रहने के लिए इसे स्वीकार करना चाहिए जैपुर साहित महोचसफ के सत्र को संभोधित करते हुए 58 वर्षिय भारती अमेरिकी अर्थ शास्त्री ने कहा कि अधिनायक वाद और आर्थिक सफलता में कोई संबंद नहीं है आप आसानी से तर्क कर सकते हैं कि सिंगापूर में सफलता मैं परुट से नशाह था जिंबाववे की बात वहाद की जा सकती है हम इस घरणा उत्पंद करने वालों के प्रात्मिक जानकारी भी साजा कर दी गई है सरकार की ओर से जारी दस्तावेश के मुताबिक रणीतिक विनिवेश के तहट एयर इंडिया एयर इंडिया एक्सप्रेस के भी सो फीजदी और एसे टीएस के पचास फीजदी शेयर बेचेगी इसके अलावा प्रबंधन नियंत् सफल बोली लगाने वाले के हाथ चला जाएगा सरकार ने इस विनिवेश में बोली प्रक्रिया का इस्तिमाल किया है इसमें शामिल होने के लिए 17 मार्श का समय रखा गया है जैपुर में सामने आया कोरोना वाइरस का पहला मरीज चीन से दुनिया भर में फैल रहे इस्पताल में चल रहा है बताए जा रहा है कि चीन में MBBS की पढ़ाई करके लौटे चात्र में कुरोना वाइरस के लक्षन देखने को मिल रहे हैं जिसके बाद उसे अस्पताल में भर्ती कराए गया राजस्थान के चिकित्सा एवं स्वास्थ मंत्री डॉक्टर रगु शर् यह हैं साथी संदिक मरीज के नमूने तत्काल पुरे स्थित नेशनल वाइरोलोजी लाब में भिजवाने को कहा है बगदाद में अमेरिकी दूतावास पर दागी मिसाईलें इरान पर हमले का शक एराकी राजधानी बगदाद में एक बर फिर अमेरिकी दूतावास को वहीं इस हमले के बाद दोनों देशों के बीच तनाफ बढ़ने की आशंका जताई जा रही है बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए निउस टाइम्स नेटवर्क